दोस्तों आज कोई टॉपिक नहीं मिल पा रहा था मुझे किस टॉपिक पर मैं वीडियो बनाओं या आप लोगों को लेक्चर दूँ या आप लोगों को एक वीडियो पब्लिश करूँ आप लोगों तक के दर्मियान लेकिन मैंने सुचा चलिए आज मैं आपको ये बताओं कि यूनानी दवाएं कैसे असर करती हैं इनका असर कैसे होता और इनका हम इस्तिमाल कैसे कर सकते हैं सही फाइदा लेनेगी है क्योंकि अक्सर देखा होगा कि लोग एक माजून या एक कोई भी गोली ले लेते हैं और दंग से उसका पता भी नहीं होता है कि उसका मिजाज क्या है उसका असर कैसे करेगी वो और क्या फाइदे हैं और बस इस्तिमाल कर ले फाइदा हुआ तो बहुत अच्छी बात है नहीं हुआ तो वेकार होगी तो ऐसे ना करें मैं सुच रहा हूँ कि अगर आप लोग बराबर बता रहो कोई टॉपिक नहीं मिल दा आज तो मैंने सुचा मैं आज आपको बताओं कि दवाओं को कैसे इस्तिमाल करें हम अगर किसी बीमारी का इलाज करना चाहरे हैं तो हमें सबसे पहले यह मालूम होना चाहिए कि वह बीमारी का मिजाज क्या है कि किस मिजाज क गड़बड होने की वज़े से वह बीमारी हुई है फिर उसके बाद हमें यह पता होना चाहिए कि दवाओं का मिजाज क्या है अगर यह दोनों चीज़ें सही हैं तब तो हम युनानी इलाज कर सकते हैं वरना हमारे लिए युनानी इलाज बिलकुल बेकार है मतलब ऐसे अगर ना मिजाज के अकोडिंग अखलात इखलात के अकोडिंग अगर यह आप समझ जाते हैं तब युनानी से इलाज करना बहुत आसान होता है और बड़ा हर लाइलाज बीमारियों का इलाज होता है जो किताबों में पुरानी किताबों में जिन बीमारियों का जिक्र नह हैं आज के जमाने के साफ से क्योंकि आज के दौर में नईनी बीमारी आ रही हैं लेकिन अगर उन किताबों में ये जरूर बताएगा है कि फला मिजाज को कंट्रॉल करने के लिए इस मिजाज की दवाइं या तबदीली हुई है उसको हम कैसे नौर्मल करें ये चीजे सारी बताएगा ये युनानी किताबों में तो इसके कोई वाइरस चला तो इसका भी आप जानते हैं कि ठीक से नहीं है अभी कहीं पर भी लेकिन क्या है कि हम समझ जाएं कि इसका मिजाज क्या है अगर कोई वाइरल इंफेक्शन हुआ है तो अगर हमें पता लग जाए कि इसका मिजाज क्या है तो हम according मिजाज उसके इसाफ से दवाइं इस्किमाल कर सकते हैं जैसे कोई भी वाइरस है या कोई भी वाइरल इंफेक्शन है मानो हमें ये पता लग जाए कि गरम मिजाज की वज़े से हुआ है बौडी में गर्मी पैदा हुई यानि कि इन्फलानेशन भी इलाज मुकमल नहीं है लेकिन हम उसके मिजाज के according कर सकते हैं हमें पता लग जाए कि मर्ज जो है गरम मिजाज रखता है ऐसी कंडिशन में हम सिंटम्स को देखते हुए धंडे मिजाज की दवाइं इस्तिमाल करा लें तो हम इस मर्ज को कंट्रोल कर सकते हैं और मैं सिर कंडिशन में क्या होना चाहिए हमें ये पता होना चाहिए कि इसका मिजाज वाकई में गरम है गरम मतलब सफरा भी है या दम भी है ये मिजाज जो है आप मेरी पुरानी वीडियो देखेंगे तो आपको वहां समझ में आएगा क्या चीज होती है मिजाज अच्छे से समझ म गवराद बेचेनी और चिरचड़ापन गुस्सा बहुत ज़़ा होना यह सब क्या है यह गरम मिजाज वालों की पहचान हो तो ऐसी कंडिशन में हमें क्या करना है सबसे पहले कि हम यहीं पहचान करने है कि मिजाज वाकई में इनका गरम है इसके टॉपिक पर मैंने वीडियो बनाई है सफरावी मिजाज वालों की कैसे पहचान करेंगे इस टॉपिक पर आप जाकर के देखे मेरी वीडियो मिलेगी तो हम पहचान करने के बाद अब हमें यह मालूम होना चाहिए कि दवाओं का मिजाज क्या है अब हमें ऐसी कंडिशन में क्या करना है सर्द तर दवा हम उसका नाम याद कर लेंगे या रट लेंगे हमें सैक्ड़ो हजारो दवाएं सब का मिजाज मालूम होना चाहिए तभी मजा आएगा युनानी इलाज करने में अगर ऐसा नहीं कर पाते है तो फिर एक समझे तुक्का हो जाएगा कि बस किसी ना के बताया कि पेट हमने लिया और माजून उठाके या कोई शर्बत उठाके या कोई चटनी उठाके या कोई टैबलेट उठाके जैसा नहीं है यह सब गलत हो जाएगा इससे बदनामी उठी है बदनामी का मतलब इससे यह है कि हमने फला जगा से युनानी दवा की और उससे कोई फायदा नह अगर अपने युनानी दवाओं को लिखें या युनानी दवाओं को दें अगर हम ऐसा करते हैं तब जाकर के वही दवा वेटर से बेटर काम करेगी और अगर हमने ऐसा नहीं के लिखें और आपने मिजज के नहीं पेचाना और मिजज के कोडिंध नहीं दवाओं नहीं देगी तब वो दवा आपको हो सकता है इतिफाक से फाइदा कर जाएए Hebrews तो अगर उल्टी सीधी भी लोग दवा दे देते हैं, उठाके तो उससे क्या है, नुकसान नहीं होता, तो इसलिए कोई टैंशन नहीं होती है। फायदा नहीं हुआ तो बदनामी होगे किया खाब हमने युनानी दवा इस्तिमाल कि लेकिन उससे कोई फायदा नहीं हुआ बात खता खराब होगे ऐसी कंडिशन में हमें सबसे बहतर ये चाहिए कि हम मर्स को पहचाने, मिजाज को पहचाने, दवाओं के मिजाज को पहचाने जब हम ये सारी चीज़ें एक साथ इखटी कर लेंगे इनसान का मिजाज, इनसान की बीमारी और दवाओं का मिजाज अगर हम ऐसे कर लई है तब हमेn इलाज करने में बहुत आसाणी होगे मैंने ये आजमाया कि अगर हमने मिजाज के कोटनिग मिजाज पहके पहचान लिए और उसके कोटनिग हमने दवा दे दी तो पहली खुराख में भी फाइदा कर जाती है कहते हैं लोग युनानी दवा बहुत देर सासर करती है, ऐसा नहीं है, मिजाज के अकोर्डिंग, आप सफराभी मिजाज वाले को ठंडी दवा देके देखो, अभी शर्बत ऐसा ठंडा दो, कोई सा भी बहुत सारी हो सकती, 5-10 मिनट में या 20 मिनट एक गंटे के अंदर उसको फाइदा हुआ तो अच्छी बात और नहीं हुआ तो बात खराब या बात खत्म, ऐसा इस चीज़ का ध्यान लगे, मैं सोच रहा था काफी जिमसे के इस तरह से लोगों को बताओं, क्योंकि हमारी जो वीडियो लोग देखते हैं, वो बहुत विश्वास करते हैं, और जाए उनानी प्रेक्टिशनर हैं, या आप पेशे जाब, दोनों के लिए ये वीडियो हैं, तो इस चीज़ का ध्यान दखें, कहना मतलब मिजाज के अकॉर्डिंग ही दवाओं का इस्तिमाल करें, मर्स को बिना पहँचाने को ऐसी दवा ना दें, जिससे बात खराब हो, युनानी बदनाम हो, क्योंकि ऐसा बहुत होता है, चलिए आज के लिए इतना ही, क्योंकि ऐसे तो बहुत बड़ा लेक्चर हो जाएगा, मैं तो शाम तक बोलता रहूं है, आज के लिए इतना ही, अगर अच्छी लगी हो वीडियो तो लाइक करें, कमेंट सरके ज़रूर होता है, कैसे लगी, शेयर करें, मिलते हैं फिर किसे